नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। किसान आंदोलन के खिलाफ बड़ी साजिश का खुलासा हुआ है। एक ऐसा संदिग्ध पकड़ा गया है जिस जो साजिश रचे हुए था कि 26 जनवरी यानी रिपब्लिक डे के दिन जब मंच पे चार किसान नेता बैठे होंगे तो वो उन्हें गोली मार देगा। पकड़े गए शूटर ने दावा किया है कि 26 जनवरी को किसान ट्रैक्टर रैली में वो गोली चलाकर माहौल खराब करने की साजिश रचने वाला था। किसानों ने जिस संदिग्ध को पकड़ा है उसने बताया कि 23 से 26 जनवरी के बीच किसान नेताओं को गोली मारी जानी थी और महिलाओं का काम लोगों को भड़काना था। शूटर ने कबूल किया है कि उसने जाट आंदोलन में भी माहौल बिगाड़ने का काम किया था। अब सुनिए क्या कह रहा है वो संदिग्ध।
दो जगह हथियार दिए हैं, एक एक माखन भोग के पास और दूसरा वो गली में। ठीक है, हमारा प्लान ये था कि जैसे होगी, जैसे 26 तारीख को बढ़ने की आगे कोशिश करेंगे ये, तो पहले जो वो पहले जो लाइन होगी उसमें क्या होगा, जैसे जो गन चलाएगा, जो सबसे पहले दिल्ली पुलिस इनको रोकने की कोशिश करेगी, जो गन चलाएगा सर, वो ये होगा कि वो ये होगा कि पहले हम शूट करेंगे, पहले रोकने की कोशिश करेंगे, अगर ये बाई चांस नहीं रुकते तो इन पे शूट होने का ऑर्डर है। दूसरी चीज़, अगर तब भी नहीं रुकते, इनके घुटनों में ऑर्डर है शूट करने का। तीसरी, जो पीछे से जो हमारी टीम होगी, राजधानी के दस लड़के हैं, जो टीम होगी, जो हमारी टीम होगी वो पीछे से शूट करेंगे। उनको पुलिस वालों को ये लगेगा कि दिल्ली में दिल आ, किसान लोगों ने ये चलाए हैं। ठीक है, इसमें और चौथा प्लान, जो 26 तारीख को जो रैली होगी उसमें से आधी, जो 26 तारीख को होगी उसमें से आधे लोग घर के होंगे जो पुलिस की वर्दी में होंगे, इनको तितर बितर करने के लिए। और जो 24 तारीख से है, चार चार लोगों को
कोई आराम से आराम से आराम से आराम से।
स्टेज पे जो चार लोग होंगे,
जो स्टेज पे चार लोग होंगे उनको शूट करने का प्रोग्राम वो है। चार लोगों की फोटो दे दी गई है। और जो हमें सिखाता है वो प्रदीप सिंह है, राई थाने का एस है वो, राई थाने का।
कौन से थाने का क्या है?
हाँ जी, प्रदीप
तो रई थाने में है कोई रई?
नाम थाने का क्या?
राई थाने में प्रदीप एस एच ओ है। वो कभी हमने थाने के आके देखा नहीं, और जब भी हमसे मिलने आता था वो सिर्फ यहाँ कवर लगा के आता था, वो मुंह पे कवर लगा के आता उसका हमने
राई।
हमने हमने उसका बैच देखा था। ठीक है सर।
चार नेताओं की फोटो किस कौन कौन थे जिनको शूट करना?
सर उनका नाम नहीं पता है हमारे को, उनके फोटोज हैं।
सर हमारे पास नहीं है।
तो जैसा कि आपने सुना, संदिग्ध ने खुलासा कर दिया। प्रदर्शनकारी किसान हथियार लेकर जा रहे हैं या नहीं, ये पता लगाने के लिए दो टीमें लगाई गई हैं। शूटर की ओर से बताया गया है कि 26 तारीख को जब चार किसान नेता मंच पे बैठे होते उसी वक्त गोली मारने के आदेश उसे दिए गए थे। इसके लिए शूटर को चार लोगों की तस्वीर भी दी गई थी। वह 19 जनवरी से Singhu बॉर्डर पर है। 26 जनवरी को किसान ट्रैक्टर रैली निकालते तो वह किसानों के साथ मिल जाता। अगर प्रदर्शनकारी परेड के साथ निकलते तो हमें उन पर फायर करने के लिए कहा गया था। और जो पकड़ा गया है शूटर को क्राइम ब्रांच के दफ्तर ले जाया गया। पूछताछ पूछताछ के दौरान पता चला कि आरोपी का नाम योगेश है, वह सोनीपत के न्यू जीवन नगर का निवासी है। पुलिस के मुताबिक आरोपी नौवीं फेल है और उसका अभी तक कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं मिला है। अब सबसे बड़ा चैलेंज पुलिस के सामने ये है कि वो ये पता लगाए कि कौन कौन इसके पीछे है, कितनी बड़ी साजिश थी, क्योंकि आंदोलन के दौरान ऐसा यदि होता तो निश्चित रूप से पुलिस की तरफ से भी कार्रवाई होती, फिर उसके आगे क्या होता और देश की क्या छवि बनती विदेशों में और देश भर में। तो इस आंदोलन को बदनाम करने की साजिश भी हो सकती है और बड़ा दंगा फसाद कराने की भी साजिश हो सकती है। लिहाजा वो चेहरे सामने आने जरूरी है जिन्होंने ये साजिश रची थी। पहले से भी इस बात की आशंका जाहिर की जाती रही है कि किसान आंदोलन और भीड़ का फ़ायदा उठा करके कुछ असामाजिक तत्व, कुछ नक्सली, कुछ आतंकी गड़बड़ कर सकते हैं। देखते हैं इसमें आगे क्या निकल करके आता है। जैसे ही अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए इन खबर। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।